Hello everyone, welcome back to my channel. तो मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स ने मुझे मैसेज किया है कि सर आप कंप्यूटर के रिगार्डिंग भी कुछ ट्यूटोरियल्स बनाएं, हमें कंप्यूटर्स के रिगार्डिंग कुछ सिखाएं। सो हेयर I am, मैंने एक नई सीरीज़ स्टार्ट की है जिसमें मैं आपको कंप्यूटर से रिलेटेड ट्यूटोरियल्स बना के मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप कंप्यूटर्स के बारे में ज़्यादा नॉलेज ले सकते हैं, कैसे आप कंप्यूटर पे ऑपरेट कर सकते हैं, या उसके बारे में कुछ ट्रिक्स बताऊंगा मैं, या फिर जो शॉर्टकट्स होते हैं कंप्यूटर पे वो बताऊंगा, जिससे आप अपनी जो स्पीड है कंप्यूटर पे काम करने की उस उसको आप बढ़ा सकते हो एंड आप अपनी एफिशिएंसी को भी बढ़ा सकते हो अपने कंप्यूटर पे काम करने की, चाहे वो एम एस वर्ड हो, चाहे वो बेसिक हो, चाहे वो इंटरनेट सर्फिंग हो, चाहे वो कुछ ऐप्स हों जो आपको चाहिए आपके काम आ सकती हों, चाहे वो इंटरनेट पे अकाउंट क्रिएट करना हो, लाइक रिलेटेड टू कंप्यूटर, कोई भी काम कंप्यूटर पे हो, जो भी मेरे पास नॉलेज है I will share it on this channel. तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हो, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए सो that कोई भी कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो मिस ना हो आपकी। So let's start. तो आज को मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट कर सकते हो। बहुत सारे लोगों को तो ये पता ही होगा, लेकिन कुछ लोग हैं जिनको नहीं पता। एंड इस वीडियो के दौरान मैं चैनल तो क्रिएट करना सिखाऊंगा ही, और आपको ये भी बताऊंगा कि कैसे आप कौन सी सेटिंग कर सकते हो जिससे आपका जो चैनल है जल्दी ग्रो हो। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखें और कोई भी पार्ट स्किप ना करें सो that कि आपके कोई भी सेटिंग मिस ना हो। So let's start. तो यूट्यूब चैनल क्रिएट करने के लिए सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए एक जीमेल आईडी। तो जीमेल आईडी अगर आपके पास है इट्स वेल एंड गुड, अगर नहीं है तो हम क्रिएट करेंगे। कैसे करेंगे, गूगल मेल्स पे जाएंगे तो आप वेबसाइट देख सकते हो, इस पर क्लिक करना है आपने, तो आप इस पर न्यू क्रिएट कर सकते हो। मेरे पास ऑलरेडी जो कुछ लॉगिन है तो वो मैं आपको नहीं शो करूँगा। तो हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको नीचे दिख रहा होगा जहाँ पे मेरा कर्सर है क्रिएट अकाउंट, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे तीन ऑप्शंस आती है, for myself, for my child और टू मैनेज my business. तो आप पर्सनली में जा सकते हो जैसे भी आपको पसंद हो। फॉर माई सेल्फ, तो इधर आपने अपना नेम डालना है। For example I am using, because मेरी मैं आपको बस शो करने के लिए बता रहा हूँ तो मैं कुछ रैंडम नेम चूज़ कर रहा हूँ, तो आप कर सकते हो।
ओके, तो हाँ, यहाँ पे अगर कोई भी आपने यूज़र नेम डालना है जो भी आपको चाहिए आप डाल सकते हो। अगर वो अवेलेबल होगा तो गूगल आपको बता देगा, अगर नहीं अवेलेबल होगा तो आपको कोई और ट्राई करना पड़ेगा। आप अपने यूज़र नेम के आगे कुछ नंबर भी डाल सकते हो, लाइक कोई भी कोई रैंडम नंबर आप डाल सकते हो, it's up to you and depends कि अवेलेबल है कि नहीं। सो इट सीम्स ये अवेलेबल है। ओके, उसके बाद आपने पासवर्ड पासवर्ड डालना है। मैंने पासवर्ड डाल दिया है, उसको फिर कंफर्म करना है। ओके, तो देन हमने करना है क्लिक नेक्स्ट। आपके यहाँ पे हमने फ़ोन नंबर डालना है सो डैट कि आप अगर कहीं से कोई भी इस इसमें इशू आता है तो आप उसको रीसेट कर सकते हो। तो मैं अपना फ़ोन नंबर डाल रहा हूँ। ओटीपी आया ना एक फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ओटीपी डाल के इसको वेरीफाई कर देना है। देन आपके पास अगर कोई ऑप्शनल ईमेल एड्रेस है जो आप as a recovery email address use करना चाहते हो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। अगर नहीं है तो डजेंट मैटर, आप ऐसे भी इसको स्किप कर सकते हो। तो यहाँ पे आपने डालनी है अपने डेट ऑफ बर्थ जो भी आपकी है, तो हम कुछ भी डाल रहे हैं, जनवरी फर्स्ट डाल रहे हैं। एंड जो आपका ईयर ऑफ बर्थ है आप वो मेंशन कर दें, मेंशन योर जेंडर, तो इट्स अप टू यू जो भी है आपका, आप चेंज कर सकते हो। देन आपने नेक्स्ट करना है। तो इस पार्ट को आप स्किप भी कर सकते हो और येस आई मीन भी कर सकते हो, इट्स अप टू यू। हमने स्किप कर देना, इसको एग्री करना है हमने इसकी टर्म्स एंड कंडीशंस को। तो ये हमारा बन गया एक जीमेल अकाउंट। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप क्या है, यूट्यूब अकाउंट क्रिएट करना, ठीक है। जैसे ये जीमेल अकाउंट खुल जाएगा तो आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, आपने जाना है, टाइप करना है यूट्यूब डॉट कॉम। आपने जाना है यूट्यूब डॉट कॉम पे और यहाँ पे आपने अपने ईमेल आईडी से साइन इन करना है, ठीक, ओके। जब आप यहाँ पे यूट्यूब पे आओगे, बिकॉज आपने अपनी जीमेल आईडी ऑलरेडी साइन इन की हुई है इसी विंडो में, तो ये ऑटोमेटिकली साइन इन हो जाएगी आपकी। जब आप यूट्यूब ओपन करोगे तो आपकी यूट्यूब पे आपने जो आईडी ओपन की हुई है वो ऑटोमेटिकली साइन इन हो जाएगी। जैसे कि आप देख सकते हो मेरी ऑलरेडी यहाँ पे साइन इन हो गई है। तो यहाँ पे ऑप्शंस आ गए हैं, upload a video, create video. तो आपने क्लिक करना है जहाँ पे आपकी ईमेल है, जहाँ पे ये ऑप्शन जहाँ पे आप मेरा कर्सर दे सकते हो, तो यहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो उसके बाद आपने क्लिक करना है create a channel. First option आएगी आपकी ईमेल आईडी के बाद क्रिएट अ चैनल, इस पर आपने क्लिक करना है। क्लिक किया, देन आपसे पूछेगा ये कि आपने चैनल का नेम क्या डालना है। फॉर इंस्टेंस आप कोई भी नेम डाल सकते हो। फॉर फॉर एग्जांपल मैंने डाल दिया कंप्यूटर एजुकेशन, कोई भी name, it's up to you, जो भी आप नेम रखना चाहते हो आप डाल सकते हो, ठीक है। नेम डालने के बाद आप इधर फ़ोटो भी डाल सकते हो अपनी अभी, या फिर आप बाद में भी डाल सकते हो चैनल क्रिएट करने के बाद। तो नेम डालने के बाद आपने क्लिक करना है क्रिएट अ चैनल, ये लास्ट पे ऑप्शन है क्रिएट अ चैनल। तो ये आपका चैनल बन गया। अब इसकी सेटिंग्स क्या है? सेटिंग्स आपने जाना है, इधर दो ऑप्शंस आ रही हैं ऊपर, आप मेरे कर्सर में देख सकते हैं, customize channel and manage videos. तो वीडियोस तो अभी आपने कोई अपलोड की नहीं है, तो हम क्लिक करेंगे कस्टमाइज चैनल पे, जहाँ पे मैं आपको बताने जा रहा हूँ सेटिंग्स जो आपने करनी है जब भी आप अपना यूट्यूब चैनल क्रिएट करोगे। कर रहा है, इसको हम कर देंगे कंटिन्यू। तो ऐसा कुछ लेआउट आपको दिखेगा जब आप अपना यूट्यूब ओपन करोगे। हमने क्लिक करना है, इधर लेफ़्ट साइड पे आना है एंड स्क्रॉल करके नीचे है ऑप्शन सेटिंग्स पे, सेटिंग्स पे क्लिक किया, ऐसे एक ऑप्शन खुल जाएगा आपके सामने जिसमें आपकी सारी सेटिंग्स होंगी। तो हमने पहले क्लिक करना है चैनल पे, सेकंड ऑप्शन है चैनल, ठीक है। यहाँ पे हमने डालना है कंट्री ऑफ रेजिडेंस, जो भी आपकी कंट्री है, जिस भी कंट्री से आप अप्लाई कर रहे हो, हमारा तो इंडिया है, सो वी लव इंडिया, हम इंडिया पे क्लिक करेंगे। उसके बाद है नेक्स्ट ऑप्शन कीवर्ड्स। अब this is very important for your YouTube channel because ये आपको ऐसे ऑडियंस तक पहुंचाएगा जो आपकी वीडियोस देखने के लिए इंटरेस्टेड हो। कभी-कभी आप सोचते होंगे, आपके माइंड में आता होगा कि लाइक कि जो भी आप चीज़, जो भी चीज़ आपको पसंद है वही वीडियोस क्यों आपको दिखती है। तो यही कीवर्ड्स डिसाइड करते हैं कि आपको कौन सी वीडियोस दिखेंगी। फॉर एग्जांपल आपका इंटरेस्ट है म्यूज़िक में, तो आप जब भी आप यूट्यूब अपने खोलते हो आपको म्यूज़िक से रिलेटेड वीडियोस दिखती हैं। तो वो कैसे पता चलता है? वो यही कीवर्ड्स डिसाइड करते हैं कि कौन सी वीडियो किसको दिखानी है, because YouTube is interest based platform. जो भी आपको पसंद है वो आपको वही वीडियोस दिखाएगी फ़िल्टर करके। तो यहाँ पे आपने अपने चैनल के कीवर्ड्स डालने हैं जिससे भी रिलेटेड आपका चैनल के वीडियोस होंगी, तो वो आपने कीवर्ड्स डालने हैं सो डैट कि आपके जो सही ऑडियंस के पास आपकी जो वीडियोस पहुँचे और आपके व्यूज़ जो हो मैक्सिमाइज़ हो, ज़्यादा से ज़्यादा आपको व्यूज़ पड़े। तो मैंने यहाँ पे चैनल क्रिएट किया कंप्यूटर से रिलेटेड, तो मैं कंप्यूटर लिखूँगा, computer education.
ठीक है। तो आप एक या एक से ज़्यादा या न्यूमरस आप डाल सकते हो, इट्स अप टू यू। तो एक डालने के बाद आपने क्या करना है, कॉमा डालना है। मैंने कंप्यूटर एजुकेशन लिख दिया। एक कीवर्ड लॉक करने के लिए आपने डालना है कॉमा, फिर आपका दूसरा कीवर्ड स्टार्ट होगा। तो टोटल आपके पास फाइव हंड्रेड लेटर्स होते हैं, आप इससे ज़्यादा नहीं डाल सकते। तो कंप्यूटर एजुकेशन लिख दिया मैंने, ट्यूटोरियल्स लिख दिया, ठीक है, देन कॉमा, देन ट्रिक्स लिख दिया मैंने एंड टिप्स लिख दिया। तो ऐसे आप कुछ लिख सकते हो जो भी आपके चैनल से रिलेटेड है या जिस भी टाइप की आप वीडियो इसमें ऐड ऑन करोगे। उसके बाद आपने आना है एडवांस्ड सेटिंग में। इसमें आपने डिसाइड करना है कि आपके चैनल में ऑडियंस क्या है कि अगर बच्चों से रिलेटेड ऑडियंस है, बिकॉज यूट्यूब की गाइडलाइंस हैं उसमें आपको यू हैव टू टेल कि आपके जो वीडियोस हैं वो बच्चों के देखने लायक है कि नहीं है। इधर you have to say yes और नो, थर्ड ऑप्शन कोई नहीं है। थर्ड ऑप्शन ये है कि आप चूज़ कर सकते हो एवरी वीडियो के लिए। सो, आपको हर एक वीडियो में ये डिसाइड करना ही है, यूट्यूब को बताना ही है कि ये बच्चों के देखने लायक है कि नहीं है। एंड इसके नीचे कुछ, हाँ, ये बहुत सारे यूट्यूब मेरे जो सब्सक्राइबर्स हैं उन्होंने मेरे से पूछा था कि सर आप अपने यूट्यूब के जो सब्सक्राइबर काउंट है वो हाइड कैसे करते हैं। तो हेयर इज़ द ऑप्शन, यहाँ पे आपने अगर टिक किया है तो आपके जो सब्सक्राइबर है वो शो होंगे। अगर आप हाइड करना चाहते हो तो एक बार अगेन इस पर क्लिक करो तो ये हाइड हो जाएंगे। आपके जो यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स हैं वो किसी को भी नहीं दिखेंगे एक्सेप्ट यू, आपके अलावा और किसी को नहीं दिखेंगे। ओके, देन आ जाइए फीचर एलिजिबिलिटी में। इसमें जब भी आप नया चैनल क्रिएट करते हो तो कुछ फीचर्स आपको स्टैंडर्ड फीचर्स मिलते हैं, लेकिन कुछ फीचर्स आपको अपने जो है स्टार्ट करवाने होते हैं, कुछ प्रोसेस होता है उसका। तो here is the process. Like अगर कोई नॉर्मल बंदा अपना जो चैनल स्टार्ट करता है और ये सेटिंग नहीं करता तो वो 15 मिनट से ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं डाल सकता, लाइव स्ट्रीमिंग नहीं कर सकता एंड अपने थंबनेल्स नहीं डाल सकता। वो कुछ देर के बाद ही यूट्यूब आपको अलाउ करेगी कि आप ये फीचर यूज़ कर सको। तो अगर आपने स्टार्टिंग से ये फीचर यूज़ करना है तो ये सेटिंग को ज़रूर कर लो। यहाँ पे स्टैंडर्ड फीचर्स आपके इनेबल हैं, इस इसमें जस्ट आप वीडियोस अपलोड कर सकते हो, प्लेलिस्ट क्रिएट कर सकते हो एंड सो ऑन। बट अगर आपने बड़ी वीडियोस डालनी है, थंबनेल्स अपने डालने हैं, तो इसके लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा। आपका जो फ़ोन नंबर है वो इसमें वेरीफाई करोगे तो आपकी ये फीचर्स, ये वाले जो फीचर्स हैं आपके ऑन हो जाएंगे, लाइव स्ट्रीमिंग कर पाओगे, अपने थंबनेल्स खुद से लगा पाओगे एंड वीडियोस 15 मिनट से ज़्यादा आप लंबी डाल पाओगे। तो इसके लिए आपने क्या करना है, वेरीफाई फ़ोन नंबर पे क्लिक करना है, अपना फ़ोन नंबर डालना है ठीक है। और उस पर एक ओटीपी आएगा, देन आपने वो ओटीपी मेंशन कर देना। It is a very easy process, तो इसलिए मैं इसको स्किप कर रहा हूँ, ये मैं आपको नहीं बताऊँगा। वैसे यहाँ पे फ़ोन नंबर डाल के आपने अपना कोड ले लेना, ओके। तो मैं यहाँ पे बंद कर रहा हूँ इसको। जब आप ये कर लोगे तो ये ऑप्शन आपके अपने आप ही ओपन हो जाएगा, ओके। ये सारा करने के बाद आपने यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देना। जब आप सेव पे क्लिक करोगे तो आपकी जो सेटिंग्स हैं ये कंप्लीट हो गई हैं, ठीक है। एंड इसके बाद की सेटिंग्स क्या है कि आपने जो बेसिक इन्फो है यहाँ पे इस पे क्लिक करना है। इसमें अपने जो डिस्क्रिप्शन वाला है इस पे आपने जैसे आपने कीवर्ड्स डाले थे वैसे आपने इसमें एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन अपने चैनल की देनी है कि आपका चैनल किसके बारे में, इस पे जो वीडियोस हैं वो क्या होंगी, किससे रिलेटेड वीडियोस होंगी, एंड जो भी डिटेल आप इसमें मेंशन करना चाहते हो आप प्लीज़ इसमें मेंशन करें, because it is very important. आपके डिस्क्रिप्शन के अकॉर्डिंग ही आपकी ऑडियंस होगी, जैसे भी आपकी डिस्क्रिप्शन होगी उसी से रिलेटेड आपकी ऑडियंस होगी। एंड अगर आप चाहते हो कि अपने यूट्यूब चैनल पे अपने दूसरा सोशल मीडिया हैंडल्स के जो लिंक्स हैं वो ऐड करना चाहते हो तो आप यहाँ पे ऐड लिंक पे क्लिक करोगे। ऐड लिंक किया, यहाँ पे टाइटल दिया, फॉर एग्जांपल मैंने फेसबुक का टाइटल दे दिया एंड यहाँ पे आपने वो फेसबुक के यूआरएल, आपकी जो सोशल मीडिया हैंडल है जो भी उसका यूआरएल है यहाँ पे कॉपी कर देना है। फॉर एग्जांपल मैं फेसबुक डॉट कॉम कर देता हूँ, ये मैंने जस्ट फॉर एग्जांपल किया। आगे आपका जो भी आपका है, आगे ए बी सी जो भी आपका नेम है आपके अकाउंट का वो आप ऐड ऑन कर सकते हो। तो ऐसे ही आप इंस्टाग्राम का भी कर सकते हो या ट्विटर का भी कर सकते हो, जो भी आपके हैंडल्स हैं या वेबसाइट है वो भी आप हैंडल कर सकते हो। So this was all about this video. And इसके बाद मैं और भी वीडियोस बताने जा रहा हूँ कैसे आप अपने वीडियोस को ज़्यादा वायरल कर सकते हो, कैसे आप जो शॉर्टकट कीज़ हैं कि कंप्यूटर की वो कैसे यूज़ करते हैं, and all about computer. I will be making a lot of videos, so please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो, एंड अगर किसी और को ज़रूरत है तो उसको भी ये मेरा चैनल शेयर कर दो and tell him to subscribe because a lot of videos are going to be here. And thank you.